नमस्कार सभी को, आप सब लोगों का प्लैटिन वर्ल्ड सीरीज के आज के एपिसोड में स्वागत है। और आज का जो ये सीरीज है, आज का ये जो वीडियो है, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है दोस्तों आप लोगों के लिए, क्योंकि आपको पता होगा कि स्मार्ट वॉलेट आपके फ़ोन में लाइव आ चुका है। अब आप स्मार्ट वॉलेट को यूज़ करना शुरू कर सकते हो। तो ये ट्यूटोरियल वीडियो है स्मार्ट वॉलेट के लिए और आज हम लाइव स्मार्ट वॉलेट को कैसे यूज़ करना है, कैसे आप उसको यूज़ कर सकते हो, क्या-क्या चीज़ें अंदर है, हम ये सारी चीज़ों को लाइव यहाँ पे आप लोगों तक पहुंचाने की कोशिश करेंगे। तो ये वीडियो के एंड तक मिस ना करिएगा, क्योंकि अगर आपने एक भी पल मिस किया तो आपके लिए बहुत कीमती हो सकता है, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है आपके स्मार्ट वॉलेट का सेटअप कैसे करना है, वो जो कीज होते हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, आपको खोना नहीं है, उन सब के बारे में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप गाइड करने वाला हूं। तो कहीं पे भी मिस ना करिएगा, फास्ट फॉरवर्ड भी मत करिएगा, वरना आपके वॉलेट के साथ दिक्कत हो सकती है। तो दोस्तों सबसे पहले आप देखेंगे कि आपके ऐप स्टोर में या प्ले स्टोर में अभी तक वो डायरेक्टली अवेलेबल नहीं दिख रहा है एप्लीकेशन। आप अगर यहाँ पे अगर स्मार्ट वॉलेट डॉट कॉम पे आओगे और यहाँ पे अगर आप ट्राई भी करोगे तो आपको कमिंग सून दिखेगा कि आने वाला है। लेकिन अगर आप ये एपीके डाउनलोड करते हो, और ये एपीके आई है सिर्फ और सिर्फ एंड्रॉयड यूजर्स के लिए, तो अगर आप एंड्रॉयड यूज़र हो, आप आईफोन की बात नहीं कर रहा हूं मैं, अगर आप एंड्रॉयड यूज़र हो तो आप यहाँ पे क्लिक करें, आपके पास ये smart wallet dot A P K आपके फ़ोन में डाउनलोड हो जाएगी। और आपको पता ही है, ए पी के अगर आपके फाइल्स में डाउनलोड हो जाती है, आप मोबाइल फ़ोन के अपने फाइल्स में जाइए और उस ए पी के को इंस्टॉल कर लीजिए, तो वो एप्लीकेशन आपके फ़ोन में इंस्टॉल हो जाएगी, राइट। तो ये मैंने आपको सबसे पहले बताया कि आप कहाँ से आपके ऐप को ला सकते हैं, ए पी के डाउनलोड करके आप इंस्टॉल कैसे कर सकते हैं। अब मैं आपको सीधे ले जाऊंगा हमारे ऐप के अंदर, तो मैं आपको अब सीधा स्क्रीन शेयर करूंगा मेरे एप्लीकेशन के बारे में, स्मार्ट वॉलेट का एंट्रेंस किस तरीके से है, किस तरीके से आपको स्टेप बाय स्टेप ये करना है। तो आप कहीं ना जाइएगा और इसे स्टेप बाय स्टेप फॉलो करिए, स्क्रीनशॉट लीजिए, वीडियो को यूज़ करिए। आप जब अपने वॉलेट को जब बना रहे होंगे तो एक एक चीज़ को आपको अच्छे से ध्यान रखना है। और वो बताने के बाद मैं वापस आऊँगा और आपको लाइव ट्रांजैक्शन करके बताऊंगा कि किस तरीके से हमारी जो P L C swapping dot com में अगर आपने अपनी स्वैपिंग की है तो आपके स्मार्ट कॉइन को आप यहाँ पे कैसे लेकर आ सकते हैं, इसकी लाइव ट्रांजैक्शन भी करेंगे। तो ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है दोस्तों। तो मैं पहले ले चलता हूँ हमारी स्क्रीन रिकॉर्डिंग की ओर। हेलो दोस्तों, तो मैं आ गया हूँ मोबाइल के वॉलेट एप्लीकेशन में, जहाँ पे मैंने इस एपीके फाइल को ऑलरेडी डाउनलोड करके रखा है, इंस्टॉल करके रखा है। आपके आइकन आ चुके होंगे, आपका जहाँ पे आपको आइकन्स दिखते हैं आपके एप्लीकेशन के। मैं इसे ओपन कर रहा हूँ।
और ये ऐप इंस्टॉल हो चुकी है और मैं इसे ओपन करता हूँ। अब जैसे ही मैं ऐप ओपन करता हूँ तो मेरे सामने ये सबसे पहली चीज़ मुझे दिख रही है जिसको मैं डिस्क्रिप्टिव वे में आपको बताऊँगा। Built in monitoring of exchange, आप यहाँ पे चार फ्रेम्स दिख सकते हैं, hanging and expensive transactions, innovate security and anonymity technologies. आपको ये फ्रेम दिख सकते हैं जो मूव हो रहे हैं, वो आप पढ़ सकते हैं अपने लिए। यहाँ पे एक टर्म है, I agree with the term of use and privacy policy and consent to the processing of the personal data that I have provided. ये टर्म्स को मैं यहाँ पे टिक करूँगा तभी मेरे पास ये ऑप्शन आएंगे, जहाँ पे मेरे पास दो ऑप्शन हैं, क्रिएट वॉलेट और रिस्टोर वॉलेट। अगर आप एक नए व्यक्ति हैं जिनको एक नया वॉलेट क्रिएट करना है तो आप क्रिएट वॉलेट पे क्लिक करेंगे अगर आप फर्स्ट टाइम इसे ओपन कर रहे हैं तो। और अगर आपकी ऑलरेडी एक वॉलेट क्रिएटेड है और आपको अगर उसे रीस्टोर करना है तब आप रीस्टोर वॉलेट पे क्लिक करेंगे। तो अभी मेरे लिए जब ये नई वॉलेट क्रिएट हो रही है मैं क्रिएट वॉलेट पे क्लिक करूंगा। जैसे ही मैं क्रिएट वॉलेट पे क्लिक करता हूँ मेरा ये जो फ्रंट डैशबोर्ड है, जो वॉलेट सेशन है, वो ओपन हो जाता है। दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं नीचे की ओर wallet, Q R scan, settings, तीन डिफरेंट ऑप्शन है और ऊपर की ओर आप देख सकते हैं फिलहाल मुझे दिख रहा है बैलेंस जो कि है ज़ीरो, अभी के अभी ये ऐड हुआ है। आप देख सकते हैं उसके नीचे बैकअप नीडेड, यहाँ पे बैकअप के बारे में बात हो रही है कि नीडेड है, सिक्योरिटी रीजंस के लिए है। स्मार्ट और अल्टीमा, ये दो ऑप्शंस अभी मुझे यहाँ पे दिख रहे हैं जो मेरे पास अभी फ़िलहाल कुछ भी नहीं है। तो दोस्तों मैं यहाँ पे एक एक चीज़ को आपको एक्सप्लेन करूँगा। जितने भी बैलेंस यहाँ पे होंगे, आपकी जो भी एसेट की होगी वो बैलेंस डॉलर में कितना वर्थ होगा ये यहाँ पे आपको दिखेगा, जो कि फ़िलहाल मुझे ज़ीरो दिख रहा है। फिर नीचे की ओर बैकअप नीडेड, अब ये बैकअप नीडेड से पहले मैं आपको दिखाऊंगा स्मार्ट और अल्टीमा, ये दो टोकन और कॉइन है जो अभी फ़िलहाल यहाँ पे लिस्टेड है, यहाँ पे आपको दिख रहा है जिस पे आप ट्रांजैक्शन कर सकते हो। तो अगर मैं स्मार्ट में क्लिक करता हूँ तो मुझे यहाँ पे दिखता है मेरा वॉलेट एड्रेस। ये जो वॉलेट एड्रेस है मैं यहाँ से इसे कॉपी कर सकता हूँ और मैं किसी को भेज भी सकता हूँ। फ़िलहाल मुझे कुछ दिख नहीं रहा है मेरे स्मार्ट में क्योंकि वो ज़ीरो है, कुछ अभी ट्रांजैक्शन हुई नहीं है। आप नीचे देख सकते हैं TRANSACTIONS के अंदर भी कोई ट्रांजैक्शन अभी तक की नहीं गई है, ऐसा लिखा गया है। अगर मैं यहाँ पे सेंड बटन पे क्लिक करूँ तो आप यहाँ से अपने स्मार्ट को किसी और को भेज सकते हैं। कितना भेजना है वो आप यहाँ पे चूज़ कर सकते हैं। Ten, twenty five percentage, fifty percentage, hundred percentage वाला ऑप्शन भी आ जाएगा। आपके एसेट में से आप इतना प्रतिशत आप भेज सकते हैं, वैसा ऑप्शन आ जाएगा जब आपके पास टोकन वहाँ पे दिखेंगे। आपको डेस्टिनेशन एड्रेस यहाँ पे पेस्ट कर देना है और आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है ताकि आप यहाँ से सेंड कर सकें। उसी प्रकार आप अल्टीमा टोकन को भी सेंड कर सकते हैं और उसी प्रकार आपको अगर रिसीव भी करना है तो आप जब रिसीव पे क्लिक करेंगे तो आपके पास यहाँ पे क्यूआर कोड आ जाएगा जहाँ पे आप इसे शेयर कर सकते हैं दूसरे व्यक्ति को, ताकि उस क्यूआर कोड पे आपको डायरेक्टली आपके अल्टीमा टोकन या फिर स्मार्ट कॉइन शेयर की जा सके। और साथ ही साथ यहाँ पे वॉलेट की एड्रेस भी यहाँ पे अवेलेबल है जिसे आप कॉपी करके शेयर कर सकते हैं। तो दोस्तों ये हो गया फ्रंट पेज में जो मुझे वॉलेट वाले सेशन में डैशबोर्ड में जो दिख रहा है। यहाँ पे मैं अगर ये ऐड एसेट बटन जो मुझे टॉप राइट कॉर्नर में दिख रहा है उसे अगर मैं क्लिक करता हूँ तो मैं देख सकता हूँ कि ऑल एसेट्स में अभी फ़िलहाल ये दो अवेलेबल है, जिसमें अगर मैं ये ऑफ़ कर दूं, अगर मैं स्मार्ट वॉलेट ऑफ कर दूं तो आप देख सकते हैं कि फ्रंट वाले डैशबोर्ड में अब मुझे स्मार्ट कॉइन नहीं दिख रहा है। अगर मैं इसे ऑन करता हूं तो मुझे फिर वो वापस रिकवर होते हुए दिखता है। तो दोस्तों इतनी चीज़ें आपको ये फ्रंट पेज पे दिख रही है। क्यू आर स्कैन, ये क्यू आर स्कैन एक ऐसा ऑप्शन है दोस्तों जिसे आप अगर क्लिक करते हो तो आप ये परमिशन दे सकते हो। मैं परमिशन दे रहा हूँ कि मुझे सिर्फ ऐप यूज़ करते टाइम चाहिए, तो मैं यहाँ पे अपने स्कैनर को रख सकता हूँ सामने, जहाँ पे अगर किसी और व्यक्ति का स्मार्ट कॉइन का वॉलेट का जो आईडी है, क्यूआर है या अल्टीमा टोकन का है, उसको मैं यहाँ पे स्कैन करके डायरेक्टली उसे मैं सेंड कर सकता हूँ। तो ये क्यूआर स्कैन वाला ऑप्शन है। और तीसरा ऑप्शन है सेटिंग्स, जहाँ जाने के लिए आपके पास दो बटन है। मैं सेटिंग्स पे क्लिक कर सकता हूँ यहाँ से भी, या मैं यहाँ से भी क्लिक कर सकता हूँ। और जैसे ही क्लिक करता हूँ मुझे यहाँ दिखता है my wallet, एक वॉलेट है जो मुझे अभी असाइंड है। मैं यहाँ पर अपना पिन कोड सेट कर सकता हूँ। दोस्तों you have unreserved wallet, so अभी तक मैंने वॉलेट को रिजर्व नहीं किया है, तो पहले मुझे वॉलेट को रिजर्व करना पड़ेगा। वॉलेट को रिजर्व करने के लिए जब मैं फ्रंट पेज पे आ रहा हूँ, बैकअप नीडेड पे, मैं जब यहाँ पे क्लिक करता हूँ मुझे एक नोटिस आ जाता है, your recovery phrase not saved. आपका एक रिकवरी फेज़ है, यानी कि एक की होगा, ब्लॉकचेन से कनेक्टेड चीज़ है, तो आपके पास एक की होगा जिसे आपको संभाल के रखना है, जो आपकी वॉलेट के लिए स्पेसिफिक की है, किसी और की वो नहीं रहेगी, राइट। तो उसे मुझे सेव करके रखना पड़ेगा, संभाल के रखना पड़ेगा, क्योंकि इसके बिना मैं उस वॉलेट को वापस रिस्टोर नहीं कर सकता। अगर ये वॉलेट लॉग आउट हो जाता है या मैं किसी और फ़ोन में ओपन करना चाहता हूँ तो इन की फेजेस के बिना मैं उसे कभी नहीं कर पाऊँगा ज़िंदगी में। तो अगर कोई एसेट यहाँ पे है, लाखों के हो, करोड़ों के हो, और अगर आपने की फेसेस घुमा दिए और अगर आप लॉग आउट हो चुके हो तो आप कभी भी उसे रिकवर नहीं कर पाओगे। तो ये इस ऐप का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है जिसे आप प्लीज़ स्किप ना करिएगा। आपकी जो रिकवरी फेस है इसे आपको सेव करना पड़ेगा। यहाँ पे दो ऑप्शन है, सेव या do later. मुझे अभी के अभी सेव करना है तो मैं सेव पे क्लिक करूँगा। जैसे ही सेव पे क्लिक करूँगा तो मेरे पास ये एक पेज यहाँ पे ओपन हो जाता है, जहाँ पे ये मुझे बोल रहे हैं कि ये जो रिकवरी फेज़ है टोटल 12 शब्दों से बने हुए हैं, 12 वर्ड्स के ये बने हुए हैं। अभी मुझे यहाँ पे डैश दिख रहा है, लेकिन मैं जब यहाँ पे press and hold to see phrase पे अगर क्लिक करता हूँ, उसे मुझे प्रेस करते रहना है। तो जैसे ही मैं प्रेस करूँगा तो मेरे सामने वो 12 वर्ड्स कुछ पल के लिए ओपन हो जाएंगे। तो मैं इसे बार-बार करके भी देख सकता हूँ, और जब मैं इसे ऐसे करूँगा, आप उस 12 वर्ड्स को वन टू ट्वेल्व जिस तरीके से नंबर किया गया उसी नंबर के हिसाब से आप नोट करके रख लीजिए, आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, आप उसका प्रिंट निकाल के अपने लॉकर में सेव कर लीजिए, जो भी करिए, लेकिन इन 12 फेसेस को आपको किसी और को नहीं दिखाना है, किसी और व्यक्ति तक नहीं पहुंचना चाहिए, क्योंकि अगर ये पहुंच गया और ये सीक्वेंस पता चल गई तो कोई भी व्यक्ति आपका वॉलेट ओपन कर सकता है। तो ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इस वॉलेट में दोस्तों। ये जैसे ही अगर मैंने कर लिया, जैसे कि मैं इसे होल्ड करके रख चुका हूँ और अब मैं इसका स्क्रीनशॉट भी ले लेता हूँ, क्योंकि यहाँ पे जो DISCLAIMER है ये आपको यही बता रहा है, ये जो I understand पे मैंने क्लिक करके रखा है ये आपको यही बता रहा है कि अगर आपने ये फेजेस किसी और को दे दिया या किसी और के पास पहुँच जाता है और अगर उसे ये पूरा का पूरा जो सीक्वेंस है वन टू ट्वेल्व वो भी अगर पता चल जाता है तो आपके वॉलेट को कोई भी और ओपन कर सकता है किसी डिवाइस में। यानी कि अगर आपके एसेट्स की अगर चोरी होती है या कुछ भी होता है तो उसके ज़िम्मेदार फिर आप होंगे। तो इसलिए ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। पूरे वॉलेट में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ आपके भविष्य के लिए और अभी के लिए भी यही है कि आप अपने बारह वर्ड्स ये फेजेस को सही तरीके से लिख कर कहीं सेव करके रखिए और किसी गलत हाथों में जाने से बचाइए। इसके बाद मैं क्लिक करूंगा नेक्स्ट पे। नेक्स्ट पे जाते ही मुझे वो बताता है कि enter the words in the correct order. जो मैंने बारह वर्ड्स को देखे जिस ऑर्डर में, जो मैंने सेव करके रखे हैं, अब उसे मुझे करेक्ट ऑर्डर में लिखना है और मुझे चेक करना है। अगर मैं कुछ भी एक रैंडम ऑर्डर में लिख देता हूँ तो क्या होता है, पहले हम वो देख लेते हैं। दोस्तों अगर मैं कुछ भी गलत लिखूँ, मैं यहाँ पे क्लिक टू वॉच पे क्लिक करके देख सकता हूँ कि मैंने किस ऑर्डर में रखा है और मैं चेक कर सकता हूँ। और जैसे ही चेक कर रहा हूँ वो मुझे बता रहा है ओ नो, आपने एक गलती की है ऑर्डर में लिखने में। तो वो मुझे बता रहा है कि मुझे वापस करना पड़ेगा। तो दोस्तों आ, ओके, मैं यहाँ पे वापस जा रहा हूँ। मैं एक बार फिर देख लेता हूँ कि किस वर्ड को किस जगह पे रखना है। चलो ठीक है, अब मैं गलती नहीं कर सकता, तो मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ। लेकिन तो दोस्तों अभी मैंने यहाँ पे बारह वर्ड्स लिख दिए हैं और मैं यहाँ पे क्लिक टू वॉच पे अगर टिक करता हूँ तो यहाँ पे मैं देख सकता हूँ कि वो कौन से वर्ड्स हैं। और उसके बाद जब मैं यहाँ पे चेक कर रहा हूँ, यहाँ पे मुझे सक्सेस आ चुका है, your wallet was confirmed. Okay, thank you so much. तो अब मेरे पास जो फ्रंट स्क्रीन में से वो बैकअप वाला जो मैसेज था वो अब चला जा चुका है, क्योंकि मैं अपने वॉलेट को सेट कर चुका हूँ और बैकअप भी मैं ले चुका हूँ। अब मैं अगर सेटिंग्स में आता हूँ और यहाँ पे मैं अगर चाहता हूँ कि मैं डार्क मोड ओपन करूँ, लाइट मोड ओपन करूँ, यहाँ पे मैं पिन चेंज करूँ, TRANSACTIONS को कंफर्म करूँ, अबाउट स्मार्ट वॉलेट, ये जो भी चीज़ें हैं मैं इसको यूज़ कर सकता हूँ। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि कितने अच्छे तरीके से ये स्मार्ट वॉलेट का फॉर्मेशन हुआ है। तो दोस्तों अभी मैं आ गया हूँ अपने डैशबोर्ड पे और हम ऑलरेडी अपने एसेट को रिकवर कर चुके हैं। और जैसे ही एसेट को रिकवर कर चुके हैं, मतलब आपने बैकअप को सेव करके रख दिया है, आपके डैशबोर्ड में जो जो पहला वाला एक बैकअप रिकवरी वाला एक जो मैसेज आ रहा था वो मैसेज अब आपको नहीं दिख रहा है क्योंकि आप अपना सेव कर चुके हैं। तो दोस्तों इस तरीके से आप अपने वॉलेट को सेट कर सकते हैं और अब यूज़ करना भी शुरू कर सकते हैं। लेकिन जो चीज़ पहले हमें परमिट नहीं हो रही थी पिन कोड को लेकर, अब हम उसे भी कोशिश करके देख लेते हैं। मैं सेटिंग्स में आ चुका हूँ और अब मुझे अपने इस वॉलेट को पिन कोड देना है जिससे मैं शुरू कर सकूँ इस ऐप को। तो मैं पिन कोड पे क्लिक करता हूँ। इस बार वो मुझे नहीं बता रहा कि आपको बैकअप सेट करना है क्योंकि मैं ऑलरेडी कर चुका हूँ। और यहाँ पे मैं अपना मन चाहा पिन कोड यहाँ पे सेट कर सकता हूँ। Let's take, मैंने जो भी पिन कोड यहाँ पे सेट कर दिया है।
मुझे दो बार वो कंफर्मेशन के लिए बोलेगा। और अब जब मेरा पिन कोड सेट हो चुका है तो मेरे पास चेंज पिन वाला ऑप्शन भी अवेलेबल है, मेरे पास फेस आईडी और टच आईडी वाला ऑप्शन भी अवेलेबल है, जिसे मैं ऑन कर सकता हूँ अगर मुझे टच आईडी भी रखना है तो। तो इस प्रकार आपका पूरा वॉलेट सेट हो चुका है। अब आपके लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ जो आपको यहाँ पे याद रखनी है वो है सिर्फ और सिर्फ आपके पिन कोड और आपके की फेजेस। इसे आप अगर संभाल के रखेंगे तो ये आपके लिए एक बेस्ट एक्सपीरियंस होने वाला है इस वॉलेट को यूज़ करते रहना। तो अब आगे इस वीडियो के कंटिन्यूएशन में आप ये देखेंगे कि जो स्मार्ट कॉइन जहाँ पे अभी आपको ज़ीरो दिख रहा है, मैं चाहता हूँ कि कुछ स्मार्ट कॉइन यहाँ पे आए, लाइव ट्रांजैक्शन मैं आपके सामने करने की कोशिश करूँ। तो मेरे P L C swapping dot com में से जो स्मार्ट कॉइन मुझे मंथली मिले हैं उनमें से कुछ स्मार्ट कॉइन को मैं यहाँ पे लाइव आपके सामने ट्रांजैक्ट करके देखने की कोशिश करूंगा और देखते भी है कि ये कितना टाइम लेता है, कितना स्पीड है, रिकवरी क्या है, क्योंकि इसकी टाइम बहुत कम रहनी चाहिए। तो ये सब अब हम लाइव देखेंगे आगे इस वीडियो में। Thank you. तो दोस्तों आप लोगों ने अच्छी तरीके से समझ लिया होगा कि स्टेप बाय स्टेप आप आराम से अपने वॉलेट को आपके फ़ोन में कैसे यूज़ कर सकते हैं, चालू कर सकते हैं, शुरू कर सकते हैं। आप प्लीज़ उसमें बिल्कुल भी गलतियां ना करिएगा और जो की फैक्ट्स है, जो कीज़ है, जो बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको संभाल के रखना है, जो हम पहले रखते थे हर चीज़ के लिए ब्लॉकचेन की दुनिया में, अगर आपने वो खो दिया और आपके पास अगर लॉग आउट हो जाता है तो फिर आप कभी भी उसे रिस्टोर नहीं कर पाओगे। तो प्लीज़ उसे संभाल के रखिएगा। आप उसे डायरेक्टली व्हाट्सएप या ऐसे कोई भी सोशल मीडिया पे किसी को भी शेयर ना करिए, ना आप उसको ऐसे जगह पे रखिए जो किसी और के लिए एक्सेसिबल हो जाए। आप कुछ भी कर सकते हैं, आप शायद उसको आ, कट पेस्ट कर सकते हैं, आप प्रिंट निकाल सकते हैं, आप अपने तिजोरी में रख सकते हैं, जितना सेफ आप उसे रख सकते हैं मैं उसे रखने के लिए कहूँगा। लेकिन अब हम वीडियो को लेकर आगे बढ़ते हैं और मैं अब अपने स्मार्ट वॉलेट में, जहाँ पे आप देख सकते हैं कि अभी मेरा जो बैलेंस है वो फिलहाल ज़ीरो है, राइट। और मैं अपने P L C swapping dot com, जहाँ पे मैंने आपको स्वैपिंग की वीडियो भी बताई थी, लिंक होगा आपके पास, आपने अगर तक अभी तक स्वैपिंग नहीं किया है तो आप स्वैपिंग कर सकते हो उस वीडियो को देखकर। तो P L C swapping dot com में मैंने अपनी I D यहाँ पे ऑलरेडी ओपन करके रखी है। और दोस्तों यहाँ पे आपको दिख रहा है, जैसे मैंने आपको बताया था येलो बॉक्स में, कि कितना आपके पास स्मार्ट कॉइन अभी इस महीने का आके बना हुआ है। और मुझे यहाँ पे 178 पॉइंट समथिंग स्मार्ट कॉइन दिख रहे हैं और मुझे क्या करना है, इसे पे आउट करना है। इसको मैं लेके आऊंगा मेरे स्मार्ट वॉलेट में। तो ये मेरे स्मार्ट वॉलेट का सबसे पहला ट्रांजैक्शन होने वाला है दोस्तों। तो मैं यहाँ पे आउट पे क्लिक कर रहा हूँ और पे आउट पे जब क्लिक करता हूँ तो यहाँ मुझसे क्या पूछा जाता है, वॉलेट एड्रेस एंटर करिए और कितना स्मार्ट मुझे भेजना है वो भी एंटर करिए। तो मैं यहाँ पे दोस्तों आप लोगों को फिर जैसे मैंने ऑलरेडी बताया था यूज़ करते वक्त ट्यूटोरियल में कि आपको वॉलेट एड्रेस कहाँ मिलता है। तो जैसे कि मैंने अपने सेट वॉलेट में आकर स्मार्ट पे क्लिक किया। स्मार्ट पे क्लिक करते ही मुझे ऊपर वॉलेट एड्रेस मिल जाता है, जो कि आपको मैं ऑलरेडी दिखा चुका हूँ। वहाँ से मैंने उसे कॉपी कर लिया है और मैंने उसे यहाँ पे पेस्ट करना है। तो मैंने यहाँ पे ऑलरेडी कॉपी करके रखा है, मैं सिर्फ पेस्ट करने वाला हूँ। मैंने यहाँ पे पेस्ट भी कर दिया। अब पेस्ट करने के बाद मुझे एक बार रीचेक कर लेना है कि मेरा जो स्टार्टिंग लेटर्स और एंडिंग लेटर्स सब मैच कर रहा है नहीं, मतलब वॉलेट एड्रेस करेक्ट है या नहीं। करेक्ट है, करेक्ट है। उसके बाद मैं यहाँ लिख रहा हूँ मैक्सिमम, मुझे पूरा का पूरा यहाँ पे स्मार्ट भेजना है और मैं देखने वाला हूँ, मुझे यहाँ पे एड्रेस दिख रही है कि मुझे 178.39 मिलेगा। मैं भेज कितना रहा था, 178.39। ट्रांजैक्शन फ़ी यहाँ पे मेरा ज़ीरो स्मार्ट, कोई ट्रांजैक्शन फ़ी नहीं लग रही है। और रिसीविंग एड्रेस ये भी मैंने चेक कर लिया, okay everything is okay, you will transfer. चलो ठीक है, कोई कमीशन नहीं है, ज़ीरो परसेंटेज आप देख सकते हो। और मैंने क्लिक कर दिया है ट्रांसफ़र पे और ये ओके, ये मुझसे पूछ रहा है मेरा गूगल ऑथेंटिकेटर कोड, जो कि मुझे लेके आना पड़ेगा। ये सब आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है सिक्योरिटी रीजंस के ऊपर अगर आप देखोगे, और ये मैं आपको नहीं दिखा सकता। फाइनली सो इट्स डन. क्या लिख के आ रहा है? Your transfer request has been created, your transfer request has been created, expect 178.39 smart to arrive to your wallet address. मतलब मेरे वॉलेट एड्रेस में इतने स्मार्ट कॉइन आ जाने चाहिए। अब मैं वेट करता हूं और मैं देखता हूं कि कितने टाइम में। ओ माय गॉड, मैंने तो अभी तक बोला भी नहीं था पूरा और मेरे पास मेरा 178, अगर मैं आप लोगों को दिखा सकूं दोस्तों, जूम किया हुआ है इसलिए आप 178.39 स्मार्ट देख सकते हो। Within no time, fraction of seconds, अभी अभी किया था और मेरे पास ये मेरे वॉलेट में आ चुका है। दिस इज रियली अमेजिंग. मतलब मैं अपने एसेट्स को यहाँ पे सेफ रख सकता हूँ, अगर मुझे कहीं और नहीं रखना है मैं अपने वॉलेट में लाके इसे सेव करके रख सकता हूँ दोस्तों। दिस इज रियली अमेजिंग. अभी मेरे पास स्मार्ट है, अल्टीमा टोकन है और आने वाले टाइम पे बीटीसी, इथेरियम, अभी आपके पास टीआरसी, ऐसे सारी चीज़ें हैं जो आप रख सकते हो, लेकिन बहुत सारे एसेट्स को आप यहाँ पे इस वॉलेट में सेव कर पाओगे। दिस इज रियली अमेजिंग. और अगर आपको इसे सही तरीके से यूज करना है, क्योंकि अगर आपको तो पता ही है कि अब ये आपके पास एक वॉलेट बन चुका है, अब यहां से आप कभी भी उसे सेंड रिसीव कुछ भी कर सकते हो, आप एक्सचेंजेस पे लेके जा सकते हो, आप किसी को दे सकते हो। So this is safe now here. तो अब एवरी मंथ मुझे अपना यहां से लेकर यहां पे ला देना है, मैं स्टेक भी कर सकता हूं। ये बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है मेरे पास स्मार्ट वॉलेट को लेकर और इसकी पूरी ट्यूटोरियल मैंने आपको दी है। ये इंफॉर्मेशन अगर आपके लिए बहुत ज़्यादा इंफॉर्मेटिव रहा हो तो आपको लाइक करना है, ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो इसे यूज़ कर रहे हैं उन तक पहुंचा दीजिए, शेयर करना है ताकि वो लोग भी इसे कर सके, यूज़ कर सके। This is a very technical information जो मैंने आज इस वीडियो में प्रोवाइड किया है और इस इंफॉर्मेशन को आगे भी अगर सुनते रहना है तो आपको चैनल को तो सब्सक्राइब करना ही पड़ेगा। तो आप सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबा दीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशन भी मिलता रहे। किसी और पे डिपेंड रहना हमें कहाँ पसंद है, इंडिपेंडेंट रहो तो नोटिफिकेशन भी लेते रहो, बेल आइकन को दबा दो। Thank you so much. So let's take it together with the Bridgeman.